अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आड कौन है? कौन है वाँ? कौन है? बोलता है क्यों नहीं कौन है या? यह तो सरस्थी के कहने है यह यहां कैसे आगे? प्रतीक? कौन हो? मैं मैं सरस्थी तुम तो मुझे भूल गए प्रतीक पर मैं तुमें नहीं भूल पाई इसलिए तुम्हारे पास आगे प्रतीक? तुम पीछे क्यों जा रहे हूं? मेरे पास आओ? नहीं यह कैसे हो सकता? तुम यहां कैसे आ सकती है? नहीं तुम तो मर चुके हो तुम मर चुके हो ऐसा मत कहूं मैं नहीं मरी तब ही तो तुम्हारे सामने खड़ी ऐसा नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि? क्योंकि मैंने मारा है तुम्हे मैंने गोली मारी है तुमको तुम? क्यों जीजु क्यों? आप तो कहा करते थे किस सरस्वती जीजी आपके जिन्दगी है क्यों आपने उनकी जान ली? क्यों हत्या की मेरी जीजी की बोले? आप तो तुम सब को जाने चुकी हो ना? तो लो तुम्हें भी तुम्हारी जीजी के पास भीरतेता हूं और सवाल है ना तुम्हारे पास अरे सरे सवालों का जवाब दे देंगी हूँ चुलि एक कड़ों का गार पास कुली एक एक है टा पास टूलि एक टूलिए पास कुली एक है टूल वर्ना जान से मार दूगा बहुर। क्योंकि मैं मैं पारों से प्यार करता था और ये तुम से प्यार करते थी और तुम दोनों का ये प्यार मैं परताश्ट नहीं कर सकता था कि मैं पारों पर बुरी नजर रखता था वो कहने लगी वो ये बात पारों को बता देगी पस तब ही फैसला कर लिया था मैंने कि उसका मू हमेशा हमेशा के लिए पंद कर दूगा और मैं यही करने जा रहा था कि तुम पीच में आ गए करन मेरी मुश्किलें तब बढ़ गई जब मुझे पता चला कि तुम बच गए मुझे पता था मुझे पता था पारों तो तुम्हे धूंडी निकालेगी क्योंकि उसे तो यही लगता है ना कि उसकी जीजी का कातिल करन है और वो तुमसे बदला जरूर लेगी बस इसी बात का फाइदा उठाने के लिए मैं यहाँ चला आया आज सुबह तुम एने ते कर लिया था कि मैं इसे भी हमेशा हमेशा के लिए चुप करा दूँगा लेकिन फिर तुम बीच में आओ गए सुन लिया पारो इनकी सच्चाई इन्ही के जबानी सुन दी ना अब तुम्हारे भागने के सारे रास्ते बंद होगा है स्पेक्टर साब देचाईए से अधिडी लगाओ इसावलदात अर यह रहन के कुनाह के सुबूत तुम दोनों ने यह ठीक नहीं किया बात बड़ी कीमत चकानी पड़ेगी इसकी ले चादो इसे चलो फिसे लेडी वे रास्ति रास्ति अर्ण भाँश करते वे तार रेड़器 लेड़़े ने शेल और यह अर्श वे लेड़ मुझे माफ कर दो कर आगा मुझे तुम पर और अपने प्यार पर अपने प्यार पर अपने प्रसा करना चाहिए था यह जो कुछ भी हुआ है वसा मेरी मज़े से मैं हमेशा अपने दिमाग की सुनती रही और दिल की बात को अंसुनी करती रही शायद अपनी जीजी को खो जाने के बाद और दुनिया पर से विश्वास ही उड़ गया था लेकिन मैं भूल गए थी विश्वास ही प्यार की पुनियाद है लेकिन मैं बस पर मैं तुम्हारे दिल और दिमाग की हालत समझ सकता हूँ अगर तुम्हारी जगे मैं होता तो शायद मैं भी वही करता हूँ जो तुमने किया अरे मैं तु तुम्हें शुक्रिया कहने आया था के तुम मेरी जिंदगी में आई था मुझे इस बात का ऐसास दिलाया कि कि मैं अपने परिवार वालों के साथ कैसा बरताव कर रहा था कितने दुख दे रहा था मैं उन्हें मुझे मेरा परिवार लटाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ले चलो करा मुझे उन सब के पास ले चलो मैं सबसे अपनी एक एगलती और बुरे बरताव के लिए सबसे हाथ जोड़कर माफी मांगा चाहती हो मुझे ले चलो कर दो कर दो कर दो दो